मंजिल उन्हें मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंख से क्या होता है, हौसलों से उड़ान होती है, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार दोस्तों, आज इस क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं दोस्तों। आज इस क्लास के माध्यम से आपको हम बताने वाले हैं Kalidas जी के खंड काव्य और गीति काव्य कौन-कौन से हैं, पूरी डिटेल आपको यहां पर मिलने वाली है दोस्तों। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि महाकाव्य क्या है और खंड काव्य, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा। गीति काव्य किसे हम कहते हैं, गीति काव्य की क्या विशेषताएं होती हैं, गीति काव्य के कौन-कौन से भेद माने जाते हैं। इसके अलावा गीति काव्य या फिर खंड काव्य का उद्भव या विकास कहां से माना जाता है, एक विकास यात्रा क्या इनकी रहती है, मैं आपको ये सारी जानकारी इसमें देने वाला हूं। इसके अलावा जो हमारे Kalidas जी के गीति काव्य हैं, यानी कि खंड काव्य, जैसे आपको पता होगा इसमें एक तो ritusamhar का नाम आता है और एक Meghdoot है, दोनों को मैं आपको इसमें क्लियर करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, आज की ये क्लास बहुत ही शानदार होने वाली है, चलिए शुरू करते हैं। सभी लोग जुड़ जाइए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। लगातार क्लासेज हम यहां उपलब्ध करवा रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपको हम अच्छे से अच्छा कंटेंट यहां पर उपलब्ध करवा रहे हैं। आप सुन रहे, मैं आप सबका दोस्त Lakhan Mali. चलिए क्लास को बढ़ाते हैं आगे। देखिए दोस्तों, स्क्रीन पर देख रहे हैं खंड काव्य या गीति काव्य, ठीक है, दोनों में मैं थोड़ा सा डिफरेंस आपको बताऊंगा अभी यहां पर। सबसे पहले हम जानते हैं कि भाई खंड काव्य होता क्या है, ठीक, थोड़ी सी संक्षिप्त में जानकारी आपको यहां दे रहा हूं खंड काव्य के बारे में। देखिए लिखते हैं इसमें खंड काव्य के विषय में कि जीवन के एक पक्ष का वर्णन होता है। जो खंड काव्य होता है उसमें जीवन का जो एक पक्ष होता है उसी को वर्णित किया जाता है, उसी का वर्णन अक्सर वहां पर मिलता है। विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण में भी लिखा है, क्या लिखा है? खंड काव्य भवेत काव्यस्य एक देशानुसारी च, यानी एक देशानुसारी च से मतलब यहां जीवन का एक पक्ष वहां पर वर्णित होता है। इसके अलावा लघु काव्य होता है ये, यानी कि बहुत लंबा नहीं होता है, ये लघु रहता है। लघु से मतलब आप यूं समझिए कि आठ से कम सर्ग इसमें पाए जाते हैं, कम सर्ग, आठ से ज्यादा सर्ग इसमें नहीं होते हैं। आपको पता है कि आठ या आठ से अधिक सर्ग महाकाव्य के अंतर्गत पाए जाते हैं, तो यहां पर खंड काव्य में आठ से कम सर्ग आपको मिलेंगे। इसके अलावा विषय की प्रधानता यहां होती है और वस्तु वर्णन परक स्थिति यहां पर आपको देखने को मिलती है। ये जो विशेषता है ये खंड काव्य की विशेषता है मित्रों। खंड काव्य में आपको ये दो तीन जो हमने बातें बताई हैं ये आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है ना। आगे चलिए, आगे हम गीति काव्य आपको समझाते हैं कि भाई गीति काव्य क्या होता है। जब दोनों को आप समझ जाओगे तो दोनों में डिफरेंस आप कर पाओगे कि गीति काव्य और खंड काव्य क्या होता है।
चलिए, गीति काव्य के अंदर देखिए इसमें बहुत सारी विशेषताएं हम आपको बता रहे हैं, तो ये आपको थोड़ा सा मस्तिष्क में रखनी है आपको। जैसे कि एक तो गेयात्मकता इसमें पाई जाती है, गेय जिसको हम गा सकें इस तरह का इसमें भाव रहता है, इसको हम गाते हैं, गेयात्मकता का भाव उसमें रहता है। इसके अलावा संक्षिप्तता रहती है, ठीक है, संक्षिप्तता, बहुत अधिक लंबा इसमें नहीं रहता है विषय वस्तु का कोई भी कार्य। इसके अलावा भाव की प्रधानता पाई जाती है, भाव प्रधानता, विषय परक, ठीक। इसके अलावा श्रृंगार मूलक, श्रृंगार मूलक या भक्ति मूलक, इसके अलावा भक्ति मूलक या श्रृंगार मूलक हो ही गया। इसके अलावा है प्रकृति का तादात्म्यीकरण इसमें होता है, यानी विशेषकर प्रकृति का ही वर्णन आपको मिलता है, तादात्म्यीकरण किया जाता है प्रकृति के साथ। इसके अलावा नीति, श्रृंगार, वैराग्य, प्रेम, शोक, उल्लास और ऋतु वर्णन, इन सब का वर्णन आपको यहां देखने को मिलता है। तो ये सब क्या हैं? ये सब विशेषता हैं गीति काव्य की। किसकी है? गीति काव्य की ये विशेषता है। तो इनसे आप पता चला लगा सकते हैं कि भाई गीति काव्य क्या होता है, या फिर आप आगे यूं समझ सकते हैं कि कवि जो होता है, जो कविताएं लिखते हैं, कोई श्लोक इत्यादि का निर्माण करते हैं, तो कवि अपने मन के भावों में से एक भाव को केंद्र मान करके कल्पना का सहारा लेते हुए संगीतात्मकता के साथ में या गेयात्मकता के साथ में जब प्रस्तुत करता है अपने भावों को, तब उसे हम गीति काव्य कहते हैं। क्या कहते हैं? गीति काव्य कहते हैं। इसमें जो कवि है वो अलग-अलग संवेगों के साथ में अपने भावों को प्रस्तुत करता है, जैसे कि श्रृंगार के रूप में शोक, हास, विरह, उल्लास, प्रेम, दुख इत्यादि ऐसे अलग-अलग संवेग हो सकते हैं। इन सभी भावों को वो प्रस्तुत करता है क्या? गीति काव्य के अंदर। तो ऐसे आपको गीति काव्य की विशेषता ध्यान रखनी है और खंड काव्य की क्या विशेषता है वो मैं आपको ऊपर बता चुका हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए गीति काव्य के भेद कौन-कौन से हैं। तो यहां पर आपको हम दो भेद आपको बता रहे हैं। यहां गीति काव्य के दो भेद आपको समझने हैं। गीति काव्य के दो भेदों में पहला है प्रबंध काव्य। प्रबंध काव्य, ठीक है। अब प्रबंध काव्य क्या होता है सुनिए। प्रबंध काव्य के उदाहरण आपको ritusamhar और Meghdoot दोनों याद रखने हैं। क्या होता है एक बार यहां आप पढ़ लीजिए, मैंने लिखा है कि इसमें कोई प्रमुख कथा काव्य के आदि से अंत तक क्रमबद्ध रूप में चलती रहती है। यानी कि इसमें जो भी कथा रहेगी वो प्रारंभ से लेकर के अंत तक क्रमबद्ध तरीका से चलती रहेगी। कथा का क्रम बीच में नहीं टूटता और गौण कथाएं बीच-बीच में सहायक बनकर के आती रहती हैं। ये हम प्रबंध काव्य के बारे में बता रहे हैं। तो प्रबंध काव्य क्या होता है, इसके अंदर प्रमुख कथा जो होती है वो शुरू से लास्ट तक बिल्कुल एकदम सिस्टमेटिक तरीका से स्टेप बाय स्टेप चलती है।
इसमें या जैसा कि कथा का क्रम है वो बीच में नहीं टूटता है और बीच में छोटी जो एक गुण कथाएं होती हैं छोटे छोटे प्रसंग के आधार पर, वो भी इसमें आती हैं। ठीक है, तो प्रबंध काव्य क्या है आप समझ चुके हैं। उदाहरण में ritusamhar और meghdoot ध्यान रखना है। सेकंड नंबर पे है मुक्तक काव्य। अब मुक्तक काव्य क्या होता है, कह रहे हैं कि यदि एक एक श्लोक ही मन को आनंदित या रसास्वादन करवा देता है उसे हम मुक्तक काव्य कहते हैं। क्या कहते हैं? मुक्तक काव्य कहते हैं। रसन, रसानुभूति हो जाए, समझ गए ना, आनंद की अनुभूति प्राप्त हो जाए, एक एक श्लोक में आनंद की अनुभूति मिले, रस का स्वाद मिले, रसास्वादन मिले आपको, तो समझ लो मुक्तक काव्य है। जैसे कि उदाहरण आप देखिए, यहां पर उदाहरण लिखे हैं, जो भर्तृहरि जी ने शतकत्रय यानी तीन शतकों की रचना की है, वो सब आपके इसी में आते हैं मुक्तक काव्य के अंदर। जैसे कि नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैराग्य शतक, ये तीनों जो शतक हैं लिखे हैं इनको कहते हैं शतकत्रयम, और लिखने वाले हैं भर्तृहरि जी। ठीक है, तो ये तीनों के तीनों उदाहरण हैं मुक्तक काव्य के। तो हमने प्रबंध काव्य बता दिया, ritusamhar meghdoot ध्यान रखने हैं उदाहरण, मुक्तक काव्य में तीन का नाम ध्यान रखना है। ऐसे आप समझ गए होंगे कि इसके दो भेद कौन कौन से होते हैं। ठीक है, ये मैं आपको वो सारी जानकारी दे रहा हूं जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है। आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण तथ्य हैं ये सब, इसलिए आपको अच्छे से समझना है और देखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं मित्रों। यहां से कोई भी सवाल आपके बन सकता है, जैसे कि खंड काव्य से संबंधित कौन सी विशेषता नहीं है, गीति काव्य से संबंधित कौन सी विशेषता है या नहीं, गीति काव्य के दो भेद कौन-कौन से होते हैं या भेद कौन सा है या नहीं। इसके अलावा गीति काव्य में पूछ सकते हैं कि प्रबंध काव्य का उदाहरण कौन सा है, मुक्तक काव्य का उदाहरण कौन सा है। ऐसे है और नहीं दोनों तरीका के सवाल बन सकते हैं। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब चलिए मित्रों, यहां पर हम गीति काव्य का उद्भव और विकास की बात करते हैं। इनकी जो विकास यात्रा है उसको मैं संक्षिप्त में बता रहा हूं। यहां पर वैसे कोई डिटेल में ऐसा कोई प्रश्न बनता नहीं है, लेकिन फिर भी एक सामान्य सी जानकारी यहां पर आपको होनी चाहिए। ठीक है, जो गीति काव्य है हमारा और विकास यात्रा क्या रही है वो हम बता रहे हैं। सबसे पहले देखिए, यहां पर हमने ऋग्वेद लिखा है, यानी कि ऋग्वेद के अंदर सर्वप्रथम हमें इसकी विशेषता मिलती है, इसके लक्षण दृष्टिगत होते हैं। फिर उसके बाद में सामवेद, इसके बाद में अथर्ववेद और फिर रामायण। ठीक है, अथर्ववेद के अंदर यहां पर देखिए पृथ्वी सूक्त के अंदर इसकी विशेषताएं प्राप्त होती हैं, किसकी? गीति काव्य की। इसके बाद में रामायण में भी गीति काव्य की विशेषताएं हमें दृष्टिगत होती हैं, राम स्तुति के रूप में, विरह वर्णन के रूप में और ऋतु चित्रण के रूप में। इसके अलावा महाभारत की बात करें तो महाभारत के अंदर भी गीति काव्य के उद्भव और विकास से रिलेटेड आपको यहां पर जानकारी प्राप्त होती है, क्योंकि यहां पर इस तरह की विषय वस्तु प्राप्त होती है। कहां पर है? गीता के ग्यारहवें अध्याय में विराट रूप दर्शन जो होता है वहां पर हमें ये जानकारी मिलती है, या इस तरह का वहां पर मतलब एक रूप होता है इसका, गीति काव्य का यहाँ मिलता है। इसके अलावा पुराण के अंदर मिलता है। इसके अलावा कालिदास तक पहुंचता है ये, यानी कि ऋग्वेद से लेकर के कालिदास तक ये गीति काव्य की एक यात्रा रहती है। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है, विशेष जो इंपॉर्टेंट तथ्य है वो आपको कालिदास जी वाला याद रखना है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। क्या याद रखना है? लौकिक साहित्य में स्वतंत्र गीति काव्य का जो प्रारंभ है वो कालिदास जी से हुआ है, और कालिदास जी ने यह प्रारंभ किया है ritusamhar और meghdoot के साथ में। देखिए, ritusamhar और meghdoot के साथ में इन्होंने प्रारंभ किया है किसका? गीति काव्य का। आपको ध्यान रखना है, लौकिक साहित्य में स्वतंत्र गीति काव्य का प्रारंभ किसने किया है, ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आपका उत्तर होगा कालिदास जी ने। ठीक है, इसके अलावा पूछ सकते हैं कि लौकिक साहित्य में स्वतंत्र गीति काव्य का उदाहरण क्या है, तो ritusamhar meghdoot आपको ध्यान में रखने हैं। किससे जुड़े हुए हैं? कालिदास जी से जुड़े हुए हैं। तो यहां पर गीति काव्य के उद्भव और विकास की जो यात्रा है वो ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, रामायण, महाभारत, पुराण और कालिदास तक चलती हुई आज तक पहुंची है, जो हम इस रूप में देख रहे हैं, वर्तमान में जो हम देख पा रहे हैं वो हमें मिलती है इस तरीका से। ठीक है, तो ये एक संक्षिप्त में जानकारी थी। मैंने एक दो बातें हैं जो ऊपर लिखी हैं, आप देखिए ऊपर। इंद्र, विष्णु, उषस स्तुति परक मंत्रों में भाव विह्वलता और समर्पण का भाव रहता है। तो यहां पर भी गीति काव्य के लक्षण दृष्टिगत होते हैं, इनकी विशेषताएं दृष्टिगत होती हैं। चाहे इंद्र सूक्त की बात करें, विष्णु सूक्त, उषा स्तुति परक मंत्र हैं बहुत सारे देवताओं से संबंधित, वहां भी हमें इस तरह के भाव दिखाई देते हैं। इसके अलावा यहां पर एक फैक्ट लिखा हमने जो काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। हिरण्यगर्भ सूक्त गीति काव्य का उत्कृष्ट उदाहरण माना जाता है। यदि मान लो इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है कि गीति काव्य का उत्कृष्ट उदाहरण है, गीति काव्य से उत्कृष्ट उदाहरणम अस्ति, ठीक, तो अब आपको उत्तर क्या देना है? उत्तर देना होगा हिरण्यगर्भ सूक्त। ये काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए फैक्ट, तो आपको ध्यान में रखना है मित्रों। इस तरह से गीति काव्य का उद्भव और विकास से रिलेटेड हमने जो आपको संक्षिप्त में जानकारी दी है, मैंने बहुत ही शॉर्ट में बताया है क्योंकि बहुत डिटेल से आपको यहां पर जानने की आवश्यकता नहीं है। आप Second Grade में एग्जाम दे सकते हैं, चाहे आप रीट का एग्जाम दीजिए, चाहे आप फर्स्ट ग्रेड का दीजिए, आपका कार्य चल जाएगा यहां तक। इतना आप यदि ध्यान रख पाते हैं तो निश्चित रूप से आप बहुत अच्छे से कर सकते हो, कोई मिस्टेक आपकी नहीं होगी। ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम। अब एक एक को हम लेते हैं। जैसे कि हमने आपको पहले ही बता दिया कि कालिदास जी की दो ग्रंथ हैं या दो रचनाएं हैं इनकी।
जो कि खंड काव्य या गीति काव्य के अंतर्गत आती हैं। तो एक रचना है ritusamhar और एक है Meghdoot. हम दोनों को आज के इस वीडियो में आपको क्लियर करने वाले हैं, पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा। जो भी एग्जाम में पूछा जा सकता है या पहले पूछ लिया गया है वो भी मैं इसमें शामिल कर रहा हूं, इसलिए अच्छे से पूरा वीडियो देखना है, अपने दोस्तों तक पहुंचाना है और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है और वीडियो को लाइक भी करें दोस्तों। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए मित्रों, अब हम आपको बता रहे हैं ritusamhar. सबसे पहले जो गीति काव्य हैं या खंड काव्य हैं kalidas जी के, उनमें सबसे पहला नंबर आता है ritusamhar का। तो ritusamhar के बारे में पूरी डिटेल जानते हैं, क्या इसमें खास है, क्या इसमें मोस्ट फैक्ट है जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक एक को बता रहा हूं मैं, हर लाइन में प्रश्न बन सकता है, इसलिए हर लाइन को समझना है, बिल्कुल भी आपको छोड़ना नहीं है बीच में। चलिए देखिए, यह kalidas की प्रथम कृति या रचना है, पहली कृति मानी जाती है, प्रथम रचना मानी जाती है ये kalidas की। क्या? ritusamhar. यदि प्रश्न आता है कि kalidas की प्रथम रचना किसे माना जाता है तो उत्तर देना होगा ऋतु, ritusamhar को। किसको? ritusamhar को माना जाता है पहली रचना के रूप में। ठीक है ना। आगे चलिए, कह रहे हैं कि यह खंड काव्य की श्रेणी का काव्य है, यह खंड काव्य के अंतर्गत आता है। हमने आपको खंड काव्य बता दिया, खंड काव्य और गीति काव्य दोनों के अंदर हमने डिफरेंस आपको बता दिया। तो कह रहे हैं कि यह खंड काव्य की श्रेणी का काव्य है, लेकिन कुछ विद्वान इसे गीति काव्य भी मानते हैं, क्योंकि कुछ लक्षण इसमें गीति काव्य के भी हैं और इसमें ज्यादा लक्षण खंड काव्य के हैं। यदि आपके सामने दोनों ऑप्शन आते हैं तो आपको खंड काव्य उत्तर देना है, और जब खंड काव्य नहीं है तो गीति काव्य ऑटोमेटिक हो जाता है, ऐसा। ठीक है, देखिए आगे सुनिए, आगे कह रहे हैं कि संस्कृत साहित्य का प्रथम गीति काव्य है। ये सारी लाइन मोस्ट हैं। प्रश्न बन सकता है कि संस्कृत साहित्य का प्रथम गीति काव्य किसे माना जाता है, उत्तर देना होगा ritusamhar को माना जाता है। ठीक है, बहुत ही बढ़िया बढ़िया प्रश्न है इसमें। इसके अलावा आगे सुनिए, स्वतंत्र ऋतु वर्णन का प्रथम काव्य किसे माना जाता है, तो इस उत्तर हो जाएगा ritusamhar को। क्या माना जाता है? स्वतंत्र ऋतु वर्णन का प्रथम काव्य किसे माना जाता है, तो उत्तर होगा ritusamhar को माना जाता है। ठीक है, इसके बाद में इसमें आपको एक लाइन और फैक्ट, अ, के रूप में याद रखनी है, और वो है अप्रचार तमोघ्ना कृति ही किसको कहते हैं। ऐसा भी सवाल कई बार पूछा गया है, तो आप यहां पर देख ले, मैं लिख के बता रहा हूं। अप्रचार, प्रचार, अप्रचार तमोघ्ना, मोगना, ठीक है, अप्रचार तमोगना कृति ही, ऐसे है ये। अप्रचार तमोगना कृति ही किसे कहते हैं? उत्तर हो जाएगा ritusamhar को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अप्रचार तमोगना कृति ही ritusamhar को ही कहते हैं। ऐसा प्रश्न पूछा गया है, पूछा भी जा सकता है, ठीक है ना। आगे चलिए, आगे देखिए यहां पर फैक्ट के रूप में आगे कह रहे हैं, श्रृंगार के प्रति आकर्षण और कामी जनों की विलासिता का वर्णन इसमें मिलता है। यानी ritusamhar के अंदर जो मुख्य रूप से वर्णन प्राप्त होता है वो श्रृंगार के प्रति आकर्षण, इसके अलावा कामी जनों की विलासिता का वर्णन इसमें प्राप्त होता है। यह रचना जो है ये अप्रौढ़ावस्था की रचना मानी जाती है, या फिर यूं कहें कि युवा अवस्था की रचना है ये, यानी जब वो युवा अवस्था में थे तब की रचना है ये, ये ritusamhar, ऐसे आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा देखिए एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हमने यहां लिखा है आपके लिए, राइटर, राइटर ने इसे लवर्स कैलेंडर यानी कि प्रेम का तिथि पत्र कहा है। बहुत ही बढ़िया फैक्ट है ये। प्रश्न ऐसा पूछा जा सकता है कि प्रेम का तिथि पत्र किसे माना गया है या किसे कहा गया है, तो किसे कहा गया? ritusamhar को। ऐसा भी आ सकता है कि, अ, प्रेम का तिथि पत्र किसने कहा है, किसके लिए, या किसने किसके लिए कहा है, तो राइटर ने ritusamhar के लिए कहा है। या फिर आ सकता है कि ritusamhar को प्रेम का तिथि पत्र किसने कहा है, तो उत्तर होगा राइटर ने। राइटर ने ritusamhar को किसकी संज्ञा दी है? लवर्स कैलेंडर की संज्ञा दी है। इस तरह से किसी भी रूप में घुमा फिरा के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो यहां तक आप समझ गए कि कैसे कैसे प्रश्न आपके आ सकते हैं। अब चलते हैं आगे। आगे देखिए, सबसे पहला इसमें आपको एक फैक्ट याद रखना है कि इसमें कुल पद्य कितने हैं। कुल पद्य, पद्य या फिर आप श्लोक कह सकते हैं। तो यहां पर टोटल 144 पद्य हैं मित्रों। किसने कितने हैं? 144 श्लोक आपको यहां पर मिलेंगे पूरे ritusamhar में। इसके बाद में आती है बात उपजीव्य की। तो उपजीव्य में ध्यान रखना है काल्पनिक उपजीव्य है, काल्पनिक है ये सब कुछ, ठीक है ना। ऐसे आगे है विभाजन। इसका जो विभाजन है वो किस में है? सर्गों के अंदर है। अब कितने सर्ग हैं? उत्तर ध्यान रखना है, 6 सर्गों में विभाजन किया गया है ritusamhar का, क्योंकि इसके अंदर 6 ऋतुओं का वर्णन किया गया है। अभी आपको मैं क्रम भी बताऊंगा नीचे। देखिए आगे है वर्णन किया गया है इसमें किसका? 6 ऋतुओं का वर्णन किया गया है। यहां से ऐसा भी प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है कि किस क्रम में वर्णन किया गया है, यानी कि ritusamhar में जो 6 ऋतुओं का वर्णन हुआ है तो वो 6 ऋतु किस क्रम में है, सबसे पहले कौन सी आती है ऋतु, उसके बाद में किस ऋतु का वर्णन है, फिर बाद में किस ऋतु का वर्णन है और सबसे लास्ट में कौन सी ऋतु का वर्णन है, ऐसा भी प्रश्न पूछा गया है। तो आपको क्रम ध्यान रखना है सबका एक साथ, ठीक है ना। तो देखिए मैंने क्रम लिख दिया है, ऋतु क्रम क्या है। इसका ऋतु क्रम है ग्रीष्म, सबसे पहले ग्रीष्म ऋतु आती है, इसके बाद में वर्षा, इसके बाद में शरद, इसके बाद में हेमंत, फिर आती है शिशिर और लास्ट में है वसंत ऋतु। सबसे लास्ट में वसंत ऋतु का वर्णन है इसमें। किसका है? वसंत ऋतु का वर्णन किया गया है ऋतुओं के क्रम के आधार पर, और सबसे पहले ग्रीष्म ऋतु का वर्णन है इसमें। ऐसे आपको ध्यान में रखना है, यहां से आपका एक प्रश्न निश्चित बन जाता है। आगे सुनिए आप, मल्लीनाथ की टीका की यदि हम बात करें तो यहां पर टीका इनकी अनुपलब्ध है, टीका प्राप्त नहीं होती है। वैसे लगभग जितने भी हमारे संस्कृत के ग्रंथ हैं, काव्य महाकाव्य इत्यादि के रूप में, तो सबसे ज्यादा जो टीकाएं लिखी गई हैं और जो अच्छी या प्रामाणिक टीकाएं जिनको हम मानते हैं वो मल्लीनाथ जी की प्राप्त होती हैं। तो यहां पर मल्लीनाथ की कोई टीका उपलब्ध नहीं होती है, ठीक है ना। ऐसे आगे चलिए, अब देखिए मित्रों, आगे देखते हैं यहां पर एक बहुत ही मोस्ट फैक्ट नीचे दिया गया है कि वसंत को ऋतुराज कहा गया है। क्या कहा गया है? ऋतुराज। वसंत सर्ग बृहत्तम सर्ग है जिसमें 38 श्लोक हैं। कितने श्लोक हैं? 38 श्लोक हैं। मान लो कि प्रश्न आता है कि वसंत को क्या कहा गया है, तो ऋतुराज कहा गया है। प्रश्न आता है कि ऋतुराज किसे कहा गया है, तो उत्तर हो जाएगा वसंत को। वसंत सर्ग बृहत्तम सर्ग है। तो पूछा जा सकता है ritusamhar में बृहत्तम सर्ग किसे माना गया है, उत्तर होगा आपका बृहत्तम सर्ग में वसंत सर्ग। श्लोक की बात करें तो 38 श्लोक आपको ध्यान रखने हैं। इस तरह से मित्रों ritusamhar हमारा कंप्लीट हो जाता है। इसमें जो जो फैक्ट आपके एग्जाम के हिसाब से महत्वपूर्ण हैं वो मैंने सारे बता दिए हैं आपको। अब इसमें कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली, इसलिए अच्छे से सुनना है, देखना है, अपने दोस्तों तक इसको जरूर शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है दोस्तों। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे मैं आपको इसमें meghdoot बताऊंगा, क्योंकि आज के सेशन में हम आपको खंड काव्य दोनों कंप्लीट करवाएंगे और जो लास्ट हमारा सेशन रहेगा अगला इसके बाद में, उसमें मैं आपको जो रूपक हैं kalidas जी के तीन नाटक बचे हुए हैं वो मैं तीनों के तीनों आपको उस वाली वीडियो में करवा दूंगा, क्योंकि मैं सारा कुछ एक साथ करवाता तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता, वो आपके लिए भी दुखदाई होता और हमारे लिए भी होता, ठीक है। इसलिए मैंने इसको तीन हिस्सों में बांट दिया। kalidas जी की जो भी इसमें रचना है, सात रचना है टोटल, उनको तीन जगह डिवाइड कर दिया, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं meghdoot की तरफ। चलिए दोस्तों, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Meghdoot हमारा दूसरा नंबर का ग्रंथ आता है इसमें गीति काव्य के अंदर। देखिए Meghdoot, Meghdoot आपने सबने अच्छे से पढ़ रखा होगा, देखा भी होगा, बहुत ही अच्छा काव्य है Meghdoot, बहुत ही सुंदर है। तो सबसे पहला हमारा सवाल बनता है कि भाई Meghdoot का जो नामकरण हुआ है वो किस तरह से हुआ है, इसको हम विग्रह करके देखें तो क्या आखिर विग्रह हो सकता है इसका। तो चलिए देखिए, मैंने यहां पर लिखा है मेघ है दूत है यस्मिन काव्ये तत मेघदूतम। जिस काव्य के अंदर मेघ को दूत बनाया गया है उसका नाम है Meghdoot. मेघ यानी बादल को जिसमें दूत बनाया जाता है उसी का नाम हो जाता है मेघदूतम। मेघ दूत यस्मिन काव्ये तत मेघदूतम, ऐसा ध्यान रखना है। इसके अलावा आप इसको यूं भी कह सकते हैं कि मेघ है चासौ दूतः इति Meghdoot है, तमाश्रित्य कृतम काव्यम इति मेघदूतम, ऐसा भी बोला जा सकता है अर्थ के अनुसार, ठीक है ना। आगे चलिए, आगे कह रहे हैं कि kalidas का यह द्वितीय खंड काव्य है। Kalidas का द्वितीय खंड काव्य है। पहला तो ritusamhar माना जाता है और दूसरा माना जाता है आपका मेघदूतम। किसे मानते हैं? मेघदूतम को माना जाता है। ऐसी आधुनिक विद्वानों के अनुसार ये गीति काव्य है, ठीक है। वैसे तो खंड काव्य है, द्वितीय खंड काव्य के रूप में माना जाता है, ठीक है। हमने उसमें भी आपसे कहा कि कुछ विद्वान उसको गीति काव्य भी मानते हैं, तो यहां भी आपको ध्यान रखना है कि आधुनिक जो विद्वान हैं उनके अनुसार यह भी गीति काव्य है, यानी इसको भी वो गीति काव्य ही स्वीकार करते हैं। प्राचीन विद्वान इसे खंड काव्य मानते हैं, प्राचीन विद्वान तो खंड काव्य इसको मानते हैं और आधुनिक विद्वानों के अनुसार यह गीति काव्य है, ऐसा आप यहां ध्यान रख सकते हैं, ठीक है ना। आगे चलिए, आगे देखिए, बहुत ही मोस्ट फैक्ट हमने यहां लिखा है, संस्कृत साहित्य का प्रथम दूत काव्य या संदेश काव्य है। ऐसा प्रश्न बन सकता है क्या कि संस्कृत साहित्य का प्रथम दूत काव्य या संदेश, संदेश काव्य किसे माना जाता है या किसे कहते हैं? उत्तर होगा Meghdoot को। किसको कहेंगे? Meghdoot को कहा जाता है, ठीक है ना। ऐसे अब Meghdoot में आपको पता है कि मेघ का ही वर्णन होता है इसमें मुख्य रूप से। किसका होता है? मेघ का। अब इसमें एक श्लोक भी आता है जिसमें मेघ के बारे में बताया गया है कि मेघ का निर्माण कैसे होता है, मेघ का आ, मतलब बनना किस तरीका से होता है, कैसे बनता है मेघ यानी कि बादल। उसमें एक श्लोक आता है कि धूम ज्योति सलिले मारुताम सन्निपात क्व मेघः। धूम ज्योति सलिल मरुताम सन्निपातः क्व मेघः, ऐसा है। तो उसमें मतलब सन्निपात से बनता है, किस किस के? धूम ज्योति सलिल और मरुत, ये चार चीजों के सन्निपात से आपका मेघ बनता है, मेघ का निर्माण होता है। एक तो धूम, धूम ज्योति, धूम ज्योति सलिल और मरुत, सलिल और मरुत, ठीक है। धूम से ज्योति, सलिल और मरुत, इनके चारों के संयोग से किसका निर्माण होता है? मेघ का निर्माण होता है, बादल का निर्माण होता है, ऐसा एक श्लोक में लिखा गया है, ठीक है। तो ये याद रख सकते हैं कि मेघ का निर्माण होता है धूम ज्योति सलिल मरुत संयोग से, इनके संयोग से होता है, इनके सन्निपात से होता है, ऐसा आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये तो हो गई एक सामान्य सी बातें। अब हम इसमें विषय वस्तु के आधार पर आपको मोस्ट फैक्ट बता रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं मित्रों। देखिए सबसे पहले है नायक। नायक की बात करें तो इसमें नायक कौन है, ऐसा प्रश्न भी आ सकता है कि भाई Meghdoot का नायक किसे मानते हैं? उत्तर होगा यक्ष को माना जाता है और नायिका यक्षिणी को मानते हैं। ये दोनों आपको याद रखने हैं। यक्ष में याद रखना है आपको, यानी कि यक्ष तो नायक है और यक्षिणी आपकी कौन है? नायिका। अब एक प्रश्न और बन सकता है क्या कि Meghdoot का जो नायक है वो किस तरह का माना जाता है? हमने आपको नायकों के भेद बताए थे, तो आपको ध्यान रखना है ये जो नायक है वो धीर ललित प्रकार का माना जाता है। किस प्रकार का है? धीर ललित प्रकार का नायक माना जाता है Meghdoot के अंदर। बात समझे? यदि प्रश्न आता है कि Meghdoot की जो नायिका है वो किस तरह की है, क्योंकि नायिकाओं के भी प्रकार होते हैं, तो आपको यहां याद रखना होगा स्वकीय। क्या? स्वकीय, हमने आपको बताया था स्वकीय। ऐसे देखिए स्वकीय यानी स्वकीय प्रकार की नायिका है ये। Meghdoot के अंदर जो यक्षिणी नायिका है ये स्वकीय प्रकार की नायिका मानी जाती है, विशालाक्षी, ठीक है ना। और नायक कैसा माना जाता है? धीर ललित प्रकार का नायक माना जाता है इसका। ऐसे आपको यहां ध्यान में रखना होगा मित्रों। क्लियर है सबको यहां तक? चलें आगे, चलिए अब आगे देखिए, यहां पर मैंने शॉर्ट में लिखा है कि इसमें क्या कथानक है, इसमें कि किसका वर्णन है, मुख्य रूप से क्या इसमें कथा वस्तु है, क्या इसमें विषय वस्तु है मुख्य, उसको मैंने एक ही लाइन में लिखा है। यक्ष यक्षिणी की विरह व्यथा का वर्णन इसमें है। यक्ष यक्षिणी की विरह व्यथा का वर्णन किया गया है, ठीक है। दोनों का विरह हो जाता है, दोनों दूर दूर रहते हैं, तो बस उनकी विरह व्यथा को बताया गया, उनके दुख को बताया गया है कि किस तरह से अपने समय को निकालते हैं, किस तरह वे रोते हैं, किस तरह दुखी होते हैं, उसी बात को यहां पर वर्णित किया गया है। ऐसे आप समझ सकते हैं, ठीक है ना। आगे चले, आगे है कि इसमें रस, रस का भी सवाल आता है कि कौन सा रस में इसमें मुख्य रस है। मुख्य रस का सवाल आता है, प्रधान रस कौन सा है या फिर मुख्य रस कौन सा है, तो उत्तर याद रखना है श्रृंगार रस है।
मुख्य रस में याद रखना है श्रृंगार रस, विप्रलंब श्रृंगार या वियोग श्रृंगार, ऐसे आपको याद रखना है, ठीक है। रीति की बात करें तो आपको वैदर्भी रीति याद रखनी है। अब वैदर्भी रीति क्या है मैं बता चुका हूं ऑलरेडी आपको, वीडियो अच्छे से देखना। आगे है छंद, यानी इसका मुख्य छंद कौन सा है इस ग्रंथ का, तो वो है मंदाक्रांता। मंदाक्रांता छंद है। आपने इसमें श्लोक पढ़े होंगे, कोई सा भी श्लोक उठा के देख लीजिए आप। कश्चित कांता विरह करुणा स्वाधिकारात प्रमत्तः, ऐसे, ठीक है। अब गुण की बात करें तो गुण प्रसाद और माधुर्य गुण, इन दोनों का संयोग है। प्रसाद और माधुर्य गुण का संयोग आपको यहां पर प्राप्त होता है, ठीक है। आगे चलिए मित्रों, फैक्ट के अंदर श्लोकों की बात करें कि टोटल कितने श्लोक हैं, तो आपको यहां पर याद रखने 115 श्लोक हैं इसमें। कितने हैं? 115 श्लोक। अब देखिए यहां पर एक बात और समझनी है आपको, यहां पर छह श्लोक प्रक्षिप्त माने जाते हैं जो कि बाद में प्लस किए गए हैं, प्रक्षिप्त माने जाते हैं। मूल रूप से तो 115 और प्रक्षिप्त श्लोक इसमें छह और माने जाते हैं, जो टोटल आपके 121 हो जाते हैं। लेकिन आपको श्लोक वाला यदि प्रश्न आता है तो वहां पर आपको 115 ही ध्यान रखने हैं, क्योंकि मौलिक तो यही है, ये तो प्रक्षिप्त रूप से हैं। यदि अलग से संपूर्ण पूछे जाएं, इसमें मौलिक और प्रक्षिप्त आ जाएंगे तो वहां पर जरूर 121 हो जाते हैं आपके, ठीक है ना, ऐसे। लेकिन आपको एक बात ध्यान रखनी है, जो आपकी टीका लिखी गई है इस पर, संजीवनी नाम से टीका इसमें लिखी गई है, आपको ये बात भी ध्यान रखनी है। यहां पर जो टीका करी गई है, मल्लीनाथ जी ने टीका लिखी है, वो संजीवनी टीका के नाम से लिखी है और उन्होंने 121 श्लोकों पर टीका लिखी है। कितने? 121 श्लोकों पर उन्होंने टीका लिखी है। एक बल्लभ देव जी हुए, उन्होंने 111 श्लोकों पर टीका लिखी है बल्लभ देव जी ने। तो यहां पर आप मल्लीनाथ जी की टीका विशेषकर मानी जाती है, उसी को ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना, ऐसे। तो आप समझ गए होंगे कि किस तरह से आपको यहां पर समझ करके जवाब देना होगा। अब बात करते हैं शैली की। शैली कैसी है इनकी? तो शैली है इनकी ध्वन्यात्मक, या फिर यूं कहें कि अभिव्यंजनात्मक शैली है। अभिव्यंजनात्मक शैली में ये लिखा है इन्होंने Meghdoot को। आगे टीका की बात करें, अभी मैंने बता दिया है कि Meghdoot पर जो मल्लीनाथ ने टीका लिखी है उस टीका का नाम है संजीवनी टीका। देखिए ऐसा सवाल जरूर बनता है, कठिन सवालों में आता है ये, क्योंकि जब एग्जाम में आप जाओगे तो वहां पर आपको ये मतलब कंफर्म नहीं हो पाएगा कि भाई संजीवनी टीका लिखी है कि और किसी नाम से टीका लिखी है। तो संजीवनी नाम से इन्होंने टीका लिखी है Meghdoot पर, ठीक है ना, ऐसे। आगे चलिए, अब बात आती है विभाजन की, कि इसका जो विभाजन है वो किस तरह से किया गया है। तो इसका विभाजन आपको बता दें, दो रूपों में विभाजन है इसका। टोटल दो भागों में इसका विभाजन किया गया है, ठीक है। इसमें ऐसा नहीं है कि भाई सर्गों में बांटा गया हो, अंकों में बांटा गया हो, इसमें दो भाग हैं। जैसे कि पहला है पूर्व मेघ, दूसरा है उत्तर मेघ। इसी रूप में इसका विभाजन किया गया है, पूर्व मेघ के रूप में, उत्तर मेघ के रूप में। पूर्व मेघ के अंदर आपके टोटल तिरसठ श्लोक हैं। कितने हैं? तिरसठ श्लोक। इसके बाद में उत्तर मेघ में आपके हैं बावन श्लोक। कितने हैं? बावन श्लोक। अब देखो जोड़ते हैं तो तीन और दो पांच और छह पांच ग्यारह, एक सौ पंद्रह श्लोक हो जाते हैं टोटल। हमने कहा कि भाई छह जो हैं वो प्रक्षिप्त हैं तो उनको भी जोड़ोगे तो 121 हो जाएंगे। अब मल्लीनाथ जी ने तो उनकी भी व्याख्या लिखी है, इसलिए 121 की टीका लिखी है उन्होंने, ऐसा हमने आपको बताया था। अब यहां देखेंगे कि जो पूर्व मेघ है आपका, उस पूर्व मेघ में क्या है आपको शॉर्ट में याद रख लेना है। पूर्व मेघ के अंदर जो तिरसठ श्लोक हैं, उन तिरसठ श्लोकों में रामगिरी आश्रम से अलकापुरी तक के रास्ते का वर्णन है कि उनका क्या रास्ता है। रामगिरी आश्रम से लेकर के अलकापुरी तक का जो रास्ता है उसका वर्णन किया गया है कि कैसे कैसे आपको रास्ते में, में जाना है, क्या क्या आपको मिलेगा, कौन सा घर मिलेगा, कौन सा पेड़ मिलेगा, कौन सी नदी मिलेगी, कौन सा मंदिर मिलेगा, ये बिल्कुल बारीक तरीका से उन्होंने बताया है। इसके बाद में उत्तर मेघ में क्या है, फिर उत्तर मेघ के अंदर अलकापुरी नगरी का वर्णन किया गया है। किसका? अलकापुरी नगरी का वर्णन है। इसके अलावा यक्षिणी की विरह व्यथा, उनकी क्या स्थिति होती है अपने पति से दूर रह करके, उसकी दशा का वर्णन है। संदेश कथन मेघ द्वारा, इसके अलावा मेघ का संदेश कहना, यह भी इसी में वर्णित किया गया है। यानी कि जो मेघ है जिसको दूत बना के भेजा जाता है वो अलकापुरी में जाता है, वहां पर उसकी मेघ की जो पत्नी है, ठीक है, यक्ष की जो पत्नी है, वहां पर पहुंच जाता है। उसके बाद में मेघ का जो संदेश होता है वो उसको जाकर के कह देता है कि टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, बस थोड़ा सा और ये धैर्य रखो, हमारा बहुत ही जल्द पुनर्मिलन होगा, हमारा शाप समाप्त होते ही पुनर्मिलन हो जाएगा, इसलिए धैर्य रखिए। ऐसा संदेश मेघ के माध्यम से यक्ष अपनी पत्नी के पास पहुंचाता है। ऐसा वर्णन आपको उत्तर मेघ में मिलेगा। लास्ट में ऐसा वर्णन मिलता है। ठीक, अब बात करते हैं जो कथा है हमारी, इसकी जो कथा वस्तु है वो कहां से ली गई है? नहीं दोस्तों, कहीं से नहीं ली गई है, काल्पनिक है। ये काल्पनिक कथा वस्तु है, कवि की कल्पनाएं हैं इसमें। देखिए, जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि, कवि की कल्पनाओं से लिखी गई है, ऐसे आपको याद रखना है। अब बात करते हैं उपजीव्य। उपजीव्य काव्य है ये, इसके आधार पर कई ग्रंथों की रचना मिलती है, यानी इसको आधार बना करके कई ग्रंथ लिखे गए हैं। जैसे कि उपजीव्य के रूप में रामायण याद रखनी है, इसके अलावा आपको ऋग्वेद, इसके अलावा ब्रह्मवैवर्त पुराण, ये आपको उपजीव्य काव्य के रूप में याद रखने हैं।
ठीक है, तो ये एक सामान्य सी जानकारी है जो कि मैंने आपको यहां पर डिस्प्ले कर दी है आपके सामने। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लग रहा होगा। इसमें सब कुछ मैटर जो हमने लिखा है वो भी आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा। ठीक, और जो हम समझा रहे हैं उसमें भी आपको दिक्कत नहीं आ रही होगी। यदि ये सब कुछ सही लग रहा है तो आप कमेंट में जरूर लिखें कि हमें बहुत अच्छे समझ में आ रहा है और हमें लाभ मिल रहा है। एक छोटा सा कमेंट करने में कुछ सेकंड का टाइम लगता है। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए मित्रों, अब इसमें कुछ विषय वस्तु पर आधारित मोस्ट फैक्ट हैं हमने यहां लिखे हैं। विषय वस्तु आधारित इंपॉर्टेंट फैक्ट कौन-कौन से हैं वो मैंने यहां लिखे हैं सबके सब। तो एक एक को हम समझ लेते हैं जो इस विषय वस्तु के अंदर हैं, उन्हीं में से हमने छांट के लिखे हैं यहां पर। देखिए, सबसे पहले है अलकापुरी का या यक्षों का जो राजा है वो कौन है? कुबेर। अलकापुरी का या यक्षों का राजा, या यूं कह सकते हैं कि अलकापुरी का राजा कौन है तो कुबेर उत्तर आएगा। इसके अलावा कहें कि भाई यक्षों का राजा कौन है तब उत्तर आएगा कुबेर। ठीक है, ऐसे आगे है श्राप दिया, तो श्राप किसने दिया? कुबेर ने। यानी यक्ष को श्राप कौन देता है? तो यक्ष को श्राप दिया किसने? कुबेर ने दिया। राजा कुबेर ने श्राप दिया उसको। क्यों? क्योंकि वह अपने कर्तव्य से विमुख हो जाता है, इसलिए उसको श्राप दे दिया जाता है। आगे सुनो, आगे है श्राप की अवधि क्या है, यानी कितने समय के लिए उसको श्राप दिया गया। तो यहां पर याद रखना है बारह माह, यानी कि एक वर्ष के लिए उसको श्राप दिया जाता है। कितने वर्ष के लिए? एक वर्ष के लिए उसको श्राप दिया जाता है। अब जब श्राप दे दिया तो श्राप के समय में एक वर्ष तक वो कहां रहता है? तो श्राप के दौरान यक्ष का निवास कहां होता है, ऐसा सवाल पूछा गया है। यानी श्राप के दौरान यक्ष का निवास कहां रहता है, कहां रहता है वो? उत्तर याद रखना है रामगिरी आश्रम पर। कहां रहता है? रामगिरी के आश्रम पर निवास करता है। कौन? यक्ष। कहां निवास करता है? रामगिरी के आश्रम पर निवास करता है। ऐसे आगे है शाप समाप्ति, यानी जो श्राप की समाप्ति होती है वो कब होती है? तो इसमें याद रखना है देव प्रबोधिनी एकादशी को, देव प्रबोधनी एकादशी को शाप समाप्त हो जाता है और उनका पुनः मिलन हो जाता है। आगे सुनो, मेघ को संदेश कथन कब होता है? यानी मेघ को संदेश जो कहते हैं वो कब कहते हैं? आषाढ़ माह के प्रथम दिवस को, आषाढ़ महीने के पहले दिन की बात है। मेघ को जो संदेश दिया जाता है वो आषाढ़ माह का प्रथम दिवस है, उस दिन दिया जाता है। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। आगे सुनिए मित्रों, मेघ की पत्नी कौन है? मेघ की पत्नी किसे मानते हैं? विद्युत को। जो विद्युत धारा होती है ना, उस विद्युत को मेघ की पत्नी माना जाता है। आगे सुनो, मेघ का वंश कौन सा है? ये प्रश्न आया हुआ है। मेघ का जो वंश है इसमें वो है पुष्करावर्तक, यानी पुष्कर व आवर्तक वंश है मेघ का।
ऐसा श्लोक भी मिलता है, पुष्करावर्तका नाम, ठीक है, जातम वंशे भुवन विदिते पुष्करावर्तका नाम, ऐसा एक श्लोक में भी बताया गया है। तो पुष्कर व आवर्तक वंश है मेघ का, ठीक। ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, एग्जाम में प्रश्न इनमें से पूछा जा सकता है किसी भी लाइन से। आगे सुनो, अब देखो अनुवाद की बात है। अनुवाद तो सबसे पहले अंग्रेजी में जो अनुवाद है वो किसने किया है? उत्तर याद रखना, विल्सन ने किया है। किसने किया है? विल्सन ने। अंग्रेजी में अनुवाद विल्सन के द्वारा है और ये लगभग अठारह सौ तेईस या उसमें तेरह में, सॉरी अठारह सौ तेरह ईस्वी में ये अनुवाद हुआ है। आगे सुनो, जर्मन पद्य अनुवाद किसने किया है? जर्मन पद्य अनुवाद मैक्स मूलर के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? मैक्स मूलर के द्वारा किया गया है। इसके बाद में ए बी कीथ ने क्या किया है? ए बी कीथ ने शोक गीत या अंग्रेजी का शोक काव्य कहा है इसको। प्रश्न आ सकता है कि ए बी कीथ ने शोक गीत या अंग्रेजी का शोक काव्य किसे कहा है? उत्तर देना है Meghdoot को कहा है। किसको कहा है? Meghdoot को। क्या कहा है? शोक गीत या अंग्रेजी का शोक काव्य, ठीक है ना। अब देखिए आगे एक बहुत ही बढ़िया यहां पर एक फैक्ट लिखा है प्रशस्ति के रूप में, यानी Meghdoot के विषय में कौन सी फेमस प्रशस्ति है, क्या लिखा गया है? तो देखिए, माघे मेघे गतम वयः, माघे मेघे गतम वयः, माघ और मेघ को पढ़ने में, यानी माघ का मतलब है माघ के काव्य को पढ़ने में, कौन सा काव्य आप जानते हैं, और Meghdoot को पढ़ने में हमारी आयु बीत जाती है, फिर भी वो पूरा नहीं होने वाला, ऐसा इनकी प्रशस्ति में कहा गया है, प्रशंसा में लिखा गया है ऐसा। आगे चलो, इसमें एक फैक्ट और है, मंगलाचरणम। इसका जो मंगलाचरण है वो किस तरह का है? मंगलाचरण के भी प्रकार हमने अलग-अलग बताए हैं आपको, तो इसमें आपको बताना है कि मंगलाचरण किस तरह का है। उत्तर देना है वस्तु निर्देशात्मकम। ऐसा सवाल बनता है कि Meghdoot के अंतर्गत किस तरह का मंगलाचरण है, तो मंगलाचरण है वस्तु निर्देशात्मक। और कौन सा मंगलाचरण है तो वो भी आ सकता है। तो मंगलाचरण की एक लाइन मैंने लिख दी है, कश्चित कांता विरह गुरुणा स्वाधिकारात प्रमत्तः, ये पहला ही श्लोक है, ठीक है, पहला श्लोक है मंगलाचरण के रूप में। तो आपको एक लाइन याद रख लेनी है। और मंगलाचरण किस तरह का है, वस्तु निर्देशात्मक, ऐसे आप यहां पर ध्यान रख सकोगे मित्रों। तो मैंने आपको इसमें विषय वस्तु से संबंधित जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो मैंने सारे के सारे आपको बता दिए हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये सब अच्छे से ध्यान में रहेगा और आप अच्छे से याद कर सकोगे इनको।
ठीक है, अब दोस्तों यहां पर मैं आपको दो मिनट या तीन मिनट में आपको कथानक और बता रहा हूं। कथानक, इसका जो कथानक है, इसके अंदर जो कथा वस्तु है पूरी की पूरी, इसकी जो कहानी है उसको मैं शॉर्ट में आपको बता रहा हूं, आप इसको सुने। ठीक है, आप सुन के याद रखें, आप सुनोगे तो निश्चित रूप से आपको याद हो जाएगा। मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा जो आप अच्छे से याद कर सकोगे। सुनिए दोस्तों, अलकापुरी नरेश यक्षाधिपति कुबेर के दरबार में नियुक्त यक्ष अपनी प्रिय पत्नी के प्रति बहुत अधिक प्रेम के कारण अपने कर्तव्य से विमुख हो जाता है, जिससे क्रोधित कुबेर के द्वारा एक वर्ष के लिए उसे अलकापुरी से निष्का निष्कासित कर दिया जाता है। यक्ष रामगिरी पर्वत पर निवास करने लगता है। आठ महीने के बाद में आषाढ़ माह के प्रथम दिन यक्ष को देख करके वह मेघ से अपनी पत्नी हेतु संदेश कथन की याचना करता है। मतलब कहने का यह हुआ कि आठ महीने के बाद में आषाढ़ के प्रथम दिन यक्ष मेघ को देख करके अपनी पत्नी को संदेश कहने की याचना करता है, मेघ से याचना करता है कि भैया मेरा एक छोटा सा काम कर देना, मेरी पत्नी अलकापुरी में ऐसे ऐसे आपको मिलेगी, उसको मेरा एक छोटा सा मैसेज पहुंचा देना, एक संदेश पहुंचा देना। अब आगे सुनिए, मेघ को अलकापुरी तक जाने का मार्ग बताता है। अब भाई मेघ जानता नहीं है कि मुझे कहाँ जाना है, इसलिए वह अलकापुरी तक कैसे पहुंचेगा ऐसे उसको रास्ता बताता है समझाता हुआ। मार्ग में आने वाले आम्रकूट पर्वत, रेवा नदी, विदिशा नदी, दशार्ण देश, वैश्ववती नगरी, उज्जयिनी, निर्विंधा नदी, क्षिप्रा नदी, गंभीरा नदी, देवगिरी पर्वत, चर्मण्यवती नदी, कुरुक्षेत्र आदि का वर्णन करता है। ठीक है, इसके बाद में पूर्व मेघ में अलकापुरी तक के रास्ते का वर्णन है तथा उत्तर मेघ में अलकापुरी नगरी का वर्णन और मेघ द्वारा यक्ष का संदेश कहने का वर्णन किया गया है। अलकापुरी के सुंदर वर्णन के साथ यक्ष मेघ से कहता है कि कुबेर महल के उत्तर में मंदार वृक्ष के पास मेरा घर है, जिसमें मेरी पत्नी पुष्प गिन करके दिन काट रही होगी, आप उसे पहचान लोगे देखते ही। उसके बाल खुले हुए दिखेंगे, परेशान सी, दुखी सी, मुरझाई हुई सी आपको दिखेगी, तो आप स्वतः ही पहचान जाओगे कि यही है भाभी जी आपकी। उससे कहना कि चार महीने और शेष बचे हैं, देव प्रबोधनी एकादशी को शाप समाप्त होने पर हमारा पुनः मिलन होगा। तब तक आप धैर्य धारण करें, धैर्य धारण करें। इस तरह से मित्रों इसमें पूरी कहानी मैंने शॉर्ट में समझा दी है कि आखिर इसमें क्या होता है, मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया। अब शॉर्ट में इतना ही पर्याप्त है, हिंट दे दी मैंने आपको क्या-क्या इसमें होता है, और मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फैक्ट थे वो मैंने आपको पहले ही समझा दिए हैं। अब चलते हैं आगे। आगे दोस्तों इसमें मैं सूक्ति बता रहा हूं आपको, ठीक, क्योंकि सूक्ति भी आती है। कौन-कौन सी सूक्तियां हैं इसमें उनको मैं अर्थ सहित बताऊंगा, जिससे कि आपको अच्छे से याद भी रह सकेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए मित्रों, अब हम सूक्तियों की तरफ चलते हैं। इसमें कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट सूक्तियां हैं उनको मैं आपको समझा रहा हूं और अर्थ भी बताऊंगा साथ-साथ में। चलिए, सबसे पहली सूक्ति लिखी है, कामार्ता ही प्रकृति कृपणाश्चेतना चेतनेषु। ये सूक्ति आपकी किसकी है? Meghdoot की है। इसका अर्थ होता है कि काम से व्याकुल जो व्यक्ति होता है वो सजीव एवं निर्जीव पदार्थों के बीच में भेद करने की अपनी स्वाभाविक जो प्रवृत्ति होती है या विवेक होता है उससे रहित हो जाता है। यानी कि वो दोनों में अंतर नहीं कर पाता है, सजीव या निर्जीव में, ऐसा इसका मतलब है। दोबारा सुन लो, काम से व्याकुल व्यक्ति सजीव और निर्जीव पदार्थों के भेद करने की स्वाभाविक वृत्ति से विवेक रहित हो जाता है। उसको पता ही नहीं चलता है कि ये सजीव है कि निर्जीव है, जैसा कि यक्ष के साथ होता है। यक्ष को पता ही नहीं कि वो जिस मेघ से वो बात कर रहा है वो मेघ आदमी की तरह नहीं है, वो सजीव नहीं है आदमी की तरह कि वो आपकी बात को सुन करके और चला जाएगा वहां पर। उसको पता ही नहीं इसको कि वो चेतन है कि अचेतन है। इतना वो परेशान हो जाता है अपनी पत्नी के प्रेम में, इतना मतलब व्याकुल होता है, विरह के वजह से इतना दुखी होता है कि उसको पता ही नहीं चल रहा है। उसको कहते हैं कामार्ता, काम से व्याकुल था वो प्रेम में। आगे सुनो, यांचा मोघा बरमदि गुणे नाधमे लब्ध कामा। बहुत ही सुंदर सूक्ति है, बहुत ही सुंदर। मतलब क्या है सुनिए, मतलब है कि गुणवान व्यक्ति से याचना निष्फल होने पर भी उत्तम है, लेकिन नीच व्यक्ति से फलीभूत होने पर भी याचना नहीं करनी चाहिए। बात समझ में आ गई? ऐसा इसका अर्थ है। आगे सुनो, रिक्त है सर्वो भवति ही लघु पूर्णता गौरवाय, लघु लघु पूर्णता गौरवाय। इसका मतलब है सभी तरह से रिक्त होना हल्के के लिए तथा पूर्णता गौरव के लिए होती है। समझ गए बात? ऐसे आपको केवल एक जानकारी के लिए अर्थ में बता रहा हूं आपको। वैसे तो आपको यह ध्यान रखना है कि भाई ये सूक्ति Meghdoot की है, इतना आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब ये कैसे ध्यान रख सकते हैं ये आपके ऊपर है, इनको बार बार देखोगे सुनोगे तो याद रह जाएंगी। विषय वस्तु से थोड़ा थोड़ा सा आप जोड़ लोगे। अर्थ इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अर्थ से क्या है हमें पता चल जाता है कि ऐसी विषय वस्तु कहां पर है, तो आप पता लगा सकते हो। आगे सुनो, आगे है, स्त्रीणामाध्यम प्रणय वचनम विभ्रमो ही प्रियेषु, विभ्रमो ही प्रियेषु। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है, देखिए सोचिए, क्योंकि जब तक अर्थ पता नहीं चलेगा तो आप कैसे पता लगा पाओगे इसमें कि भाई इसमें क्या लिखा गया है, स्त्रीणामाध्य। तो इसका मतलब हो जाता है, चलिए मैं बता देता हूं आपको। इसका मतलब है कि स्त्रियों का अपने प्रियजनों के प्रति पहला प्रेम भरा प्रार्थना वाक्य होता है, पहला प्रेम भरा प्रार्थना वाक्य होता है, ऐसा इसका मतलब है। आगे सुनिए, मंदायते न खलु सुहृदाभ्यामुपेतार्थकृत्याः, ऐसा यहां पर लिखा गया है। इसका अर्थ है कि मित्रों के करने योग्य कार्यों को करने में कभी भी विलंब नहीं करना चाहिए। जो मित्र है आपका और उसका करने योग्य कोई कार्य है तो उसमें विलंब नहीं करना चाहिए, ऐसा यहां लिखा गया है। आगे है, आपना आपन्नार्ति प्रशमना फलाहा संपदो हयुत्तम हयुत्तमानाम, हयुत्तमानाम, ठीक है, ऐसे यहां लिखा गया है। तो इसका मतलब हो जाता है, सुनिए, उत्तम जनों की संपत्तियां दुखी जनों के कष्टों को दूर करने वाली होती हैं। ठीक है, दुखी जन जो होते हैं उनके कष्टों को दूर करने वाली होती हैं, ऐसे आपको ध्यान रखना है। अगली सूक्ति है हमारी, प्रायः सर्वो भवति करुणावृत्ते राद्रारांतरात्मा। क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हो जाता है, ऐसा देखा गया है कि कोमल हृदय से युक्त या कोमल हृदय वाले व्यक्ति दया स्वभाव वाले होते हैं, दया या स्वभाव वाले होते हैं, ऐसा मतलब है। आगे हमारी सूक्ति देखिए, नीचैर्गच्छत्युपरि च दशा चक्र चक्रनेमि क्रमेण, चक्रनेमि क्रमेण, मतलब भाग्य चक्र की पंक्तियों के समान ऊपर नीचे चलता रहता है। जो भाग्य है वो चक्र की पंक्तियों के समान ऊपर नीचे चलता रहता है, कभी ऊपर कभी नीचे चलता रहता है। आगे सुनो, सूर्यपाये न खलु कमलम पुष्यति स्वाम स्वामभिख्याम। इसका मतलब हो जाता है सूर्य के अस्त हो जाने पर कमल वास्तव में अपनी शोभा को धारण नहीं करता। मतलब सूर्य के अस्त हो जाने पर कमल वास्तव में अपनी शोभा को धारण नहीं करता, ऐसे स्वामभिख्याम। आगे सुन, आगे देखिए मित्रों, दस नंबर सूक्ति है हमारी, कांतो दंतः सुहृदुपनतः संगमात किंचिदूनः।
ये हमारी सूक्ति है। सूक्ति का मतलब है मित्र द्वारा लाया गया प्रियजन का संदेश स्त्रियों के लिए मिलने से कुछ कम नहीं होता, यानी कि उनके मिलन से कम नहीं होता है, ऐसा यहां पर इसका मतलब है। तो ये हमारी दस सूक्ति हो जाती हैं। ये ग्यारह नंबर की सूक्ति मैंने लिख दी, थोड़ा रिपीट होगी वापस, ठीक है। तो आपको इसमें दस जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट सूक्ति बताई हैं, इनको आपको ध्यान रखना है मित्रों अच्छे से। तो आज के इस सेशन में दोस्तों हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो जाता है। इसमें मैंने आपको बताया कि गीति काव्य क्या है, खंड काव्य क्या है, उनकी विशेषता क्या होती है, उनके भेद कौन-कौन से हैं, उद्भव और विकास से रिलेटेड आपको फैक्ट बताए। इसके अलावा ritusamhar के बारे में पूरी डिटेल मैंने बताई और इसके अलावा meghdoot के बारे में पूरी डिटेल आपको बताई। तो ये हमारा आज का वीडियो संपन्न हो जाता है। एग्जाम की दृष्टि से इसमें हमने पूरी कोशिश की है कि आपको हर फैक्ट इसमें लिखा जाए और उसी के आधार पर मैंने यहाँ मोस्ट फैक्ट आपको लिखे हैं। उम्मीद करते हैं आपके लिए बहुत ही लाभकारी ये वीडियो रहेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मोबाइल एप्लीकेशन है हमारा जो कि ऊपर दिख रहा होगा आपको टॉप कॉर्नर पर, मिशन संस्कृत ज्ञान, प्ले स्टोर से अभी फटाफट जाइए और वहां से इसको डाउनलोड करिए। इसमें आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। इसमें टेस्ट सीरीज भी हमने चला रखी है। इसके अलावा आपको पीडीएफ नोट्स आपको वहां पर मिल जाते हैं। तो जरूर आप इसको डाउनलोड करें और अपने दोस्तों तक इसको जरूर आप शेयर करें दोस्तों। तो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। आपका कोई भी सवाल है तब भी आप कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। हमारा प्रयास आपको कैसा लग रहा है एक छोटा सा कमेंट आप जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। सबके लिए धन्यवाद। जय हिंद, जयतु भारतम, जयतु संस्कृतम। धन्यवाद।